नमस्कार, आप देख रहे हैं DIGIANA NEWS. मैं हूं आपके साथ रोशनी शर्मा। भोपाल के बेरसिया में भाजपा नेत्री निर्मला देवी शांडिल्य के गौशाला में कई गायों की मौत का मामला सामने आया था और गौशाला में बने कुएं में 20 गायों के शव मिले थे। साथ ही 80 से ज्यादा गायों के शव और कंकाल मैदान में पड़े मिले थे। इसी की जानकारी लगने पर पूरे प्रदेश में माहौल गर्मा गया था और अब भोपाल के बाद इंदौर के पास पेडमी में आदर्श गौशाला का अवार्ड प्राप्त अहिल्या माता गौशाला भी अब गायों के लिए कब्रगाह साबित हो रही है। यहाँ गायों के यहाँ गौशाला के पास जंगल में करीब 100 से ज्यादा गायों के शव और कंकाल पड़े मिले हैं। आपको बता दें कि गुरुवार को कुछ गौ सेवक गौशाला पहुंचे थे, उन्होंने तो वहां पर उन्हें गौशाला में कुछ ही गाय दिखाई दी, जिसके बाद वे जंगल पहुंचे जहां पर कई गायों के शव और कंकाल दिखाई दिए, जिसके बाद गुस्साए गौ सेवकों ने इसकी कंपेल थाने में भी शिकायत की और इसका एक वीडियो भी जमकर वायरल हो रहा है। आइए देखते हैं कि आखिर क्या है यह पूरा मामला और इसी की अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं इंदौर से हमारे संवाददाता राहुल वावीकर जी और उनके साथ मौजूद हैं भाजपा गौ सेवा प्रकोष्ठ के प्रदेश उपाध्यक्ष प्रिंसिपल टोंगिया जी। तो राहुल जी, भोपाल में भोपाल के बेरसिया में गायों के शव मिलने के बाद मामले के बाद इंदौर से यह दूसरा मामला सामने आया है, तो बताइए कि आखिर क्या है यह पूरा मामला और इसकी जानकारी कैसे लगी और इसका इसकी जानकारी कैसे लगी और अब यह मामला कहां तक पहुंच चुका है?
जी बिल्कुल रोशनी, जिस तरह की तस्वीरें सामने आई थी वो काफ़ी मतलब दिल दुखाने वाली कही जा सकती, क्योंकि जो गाय है वो आस्था का प्रतीक है हमारे देश में। यहाँ पर गायों को पूजा जाता है, लेकिन जब इस तरह की तस्वीरें सामने आती हैं तो वाकई चौंकाने वाली होती है, साथ ही आस्था पर चोट करने वाली भी ये तस्वीरें कही जा सकती हैं। लेकिन इन तमाम इस जो घटनाएँ हुई हैं, चाहे वो भोपाल के बेरसिया की हो या फिर इंदौर के पास में पेडमी गाँव की हो, जिस तरह के जो मामले सामने आए हैं ये कई तरह के सवाल भी उठाते हैं, क्योंकि गाय को लेकर लगातार राजनीति भी होती रही है, गौ गो सेवा को लेकर कई तरह के दावे और वादे भी किए जाते हैं, लेकिन जब इस तरह की तस्वीरें सामने आती हैं तो वाकई में ये कहा माना जाता है कि केवल गाय का उपयोग जो है वो केवल राजनीति के लिए किया जाता है। हालांकि ये जब घटना पूरी सामने आई, अब प्रशासन जो है वो इसकी अपनी जांच कर रहा है। जो पशु चिकित्सक हैं जिन्होंने इन गायों की जो शव थे उनके चिकित्सीय परीक्षण किया, उसमें ये माना है कि इन गायों की मौत सामान्य मौत हुई है और ये बीमार चल रही थी और उसके चलते ही इनकी मौत हुई है। तो कुल मिलाकर कहा जाएगा कि अब ये जो पूरा मामला है काफ़ी गंभीर हो चुका है। जिस तरह से शासन और प्रशासन ने इस पूरे मामले की जांच शुरू की है, ये, ये भी तथ्य सामने आ सकते हैं कि इसमें किसकी लापरवाही है, किस जो जिम्मेदार हैं इस पूरी घटना के लिए उसके खिलाफ कार्रवाई भी होगी और जो पेडमी के गौशाला का जो मैनेजर है उसको हिरासत में भी पुलिस ने ले लिया है। लेकिन ये पूरा जो मामला है काफ़ी इस समय प्रदेश की राजनीति में छाया हुआ है। इसको लेकर हम बात करेंगे। भाजपा के जो गौ सेवा प्रकोष्ठ के प्रदेश उपाध्यक्ष हैं प्रिंसिपल डोंगे हमारे साथ में मौजूद हैं। प्रिंसिपल जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। ये पूरा जो घटनाक्रम सामने आया, पेडमी का एक मामला सामने आया, उसके पहले भोपाल के बेरसिया में इस तरह की घटना हुई थी, क्या कहेंगे इसको लेकर? क्योंकि हमारे यहाँ पर जो गाय है वो आस्था का प्रतीक मानी जाती है, अगर इस तरह के तस्वीरें सामने आती है तो वाकई में दिल दुखता है।
यह जो घटना देखी है पेपर और सूचना तंत्र के उसमें मैंने पढ़ी है, बहुत दुखद घटना है। गौ हमारी माता है, गौवंश हमारे कुल का, हमारे हिंदू धर्म का एक आस्था का विषय है। इस विषय में ऐसी गायों की, गौ माता की दुर्दशा हो, हमारे से सहन नहीं हो। यह हम मतलब हमारे को सुनने और फोटो देखने में ही हमारे ऐसा लगता है कि बहुत गलत हो रहा है। बाकी इसी इस गौशाला जो भी है, पेडमी की जो गौशाला है, इसमें गौ भक्त लोग हैं, गायों को जो पालते हैं, गायों के लिए जो जिसका सम्मान है वही गौशाला चलाते हैं। बाकी जो ये लापरवाही ये है, ये प्रशासन नगर निगम की लापरवाही है। इंदौर महानगर के में जो स्वच्छता अभियान को लेके ये अभियान चलाया था, गाय इंदौर से गायें हटाई थी, ये किया था, इनको ले जाकर इंदौर के बाहर बसाई गई है। बाकी नगर निगम की लापरवाही के कारण इन्होंने देखने नहीं गए और क्या स्थिति हो रही ये नगर निगम ने कभी आज तक देखा नहीं है और ये नगर निगम की पूरी लापरवाही और गलती है।
यानी पशु मुक्त बनाने के प्रयास में जब इंदौर शहर से ये जो पशु और मवेशियों को बाहर किया था, उस दौरान नगर निगम को व्यवस्था करना थी,
इनको नगर निगम को व्यवस्था करना चाहिए थी और गायों का ऊपर ध्यान भी रखना चाहिए था कि गायें कहाँ पे लेके गए हैं, कैसी हालत में है, क्या है। अब वहाँ ले जाके और उन्होंने बाहर रख दी है, बाहर खाना पीना मिल रहा है कि नहीं, कुछ हो रहा है कि नहीं ये पता नहीं, और बाहर जंगलों में घूम रही है और उसमें जो आवारा कुत्ते वगैरह ये है, ये बीमार और लापरवाह अस्थायी बूढ़ी गाय वगैरह रहती है, वो गायों को कुत्ते नोच के और खाते हैं और ये कहते हैं ये बहुत गलत है। ये
पेड पेडमी की जो गौशाला है वो अहिल्या गौ सेवा जो संघ है उसके द्वारा ये पूरा संचालित किया जाता है और काफ़ी प्रतिष्ठित मानी जाती है संस्था, क्योंकि प्रदेश भर में कई इसकी गौशालाएं हैं और गौ सेवा के लिए ही इसकी एक पहचान है। ऐसे में वहाँ पर इस तरह का घटना होना वाकई में एक चौंकाने वाला तथ्य भी है। साथ ही ये आप ये मानते हैं कि इसमें गौशाला प्रबंधन है वो कहाँ हद तक, किस हद तक जिम्मेदार है? क्योंकि अक्सर जो बीमार और बूढ़ी गायें जो रहती हैं वो ही इन गौशाला में पहुंचती है।
अहिल्या गौशाला इंदौर की एक शान है। इंदौर की बहुत पुरानी माँ अहिल्या के नाम से ये गौशाला बनी है। इसका संचालन कपड़ा मार्केट के कई व्यवसायी व्यापारी लोग हैं, वो लोग करते हैं। और इसमें मैं भी साल भर में एक दो बार तीन बार जाता आता रहता हूँ। बहुत अच्छी गौशाला है और इसी की एक शाखा पेडमी में है। जो लोग उन्होंने इधर उधर से जो गायें बीमार हो जाती है उन ले जाके वहाँ पे हॉस्पिटल भी है, उसमें ले जाके छोड़ते हैं और उसमें छोड़ छोड़ते हैं। वहाँ का इलाज भी होता है गायों का, ये भी होता है। किंतु अब गायें बीमार रहती है, ये रहती है और वो शांत हो जाती है। तो उसका ये हम मैं प्रशासन से पूछता हूँ कि उसके बाद में अब क्या है। पहले तो नगर निगम उठा के लेके जाती थी और चर्म जो इनका उद्योग चलता था और वो उसमें डिस्पोजल करती थी। बाकी अभी क्या कर रही है ये नगर निगम प्रशासन से मैं जानकारी चाहता हूँ कि नगर निगम ये हमें बताएं, खुल के बताएं और शहर के लोगों को बताएं कि जो गायें मर जाती है, रास्ते में मर जाती है, ये कर जाती है, उसका आप क्या करते हैं।
जी, मेरा अगला सवाल प्रिंसिपल जी वही था कि आखिरकार जिस जब नगर निगम की जिम्मेदारी, क्योंकि केवल आज से नहीं कई कई सालों पहले से ही जो इस तरह के मृत पशु है, मवेशी है, उनके डिस्पोजल की जो जिम्मेदारी है वो नगर निगम उठाता रहा है। लेकिन ये पेडमी में जो मामला सामने आया था उसमें 24 घंटे तक जो गाय थे उनके शव जो है वो, वो जंगलों में ही पड़े रहे, उसके डिस्पोजल की कोई व्यवस्था नहीं की गई। ऐसे में भी शासन प्रशासन पर सवाल उठते हैं।
मैं पेडमी की ही नहीं बात कर रहा हूँ, मैं नगर के आसपास में जो गायें गई है सभी जगह की ये लापरवाही है। नगर निगम में फ़ोन करते हैं, तीन तीन चार चार दिन तक गायें नहीं, गाड़ियाँ नहीं आती है। नगर निगम सूद नहीं लेती है और वहाँ पे पड़ी रहती है गायें, तो कुत्ते और ये ये जान जो जानवर है, जंगली जानवर वगैरह ये खाते रहते हैं। मैं प्रशासन से, नगर निगम प्रशासन से ये आह्वान करता हूँ कि इस ओर ध्यान दें। और मैं मध्य प्रदेश सरकार से भी कहता हूँ कि जिस प्रकार प्राणी संग्रहालय जगह जगह बने हुए हैं और उनका देख रेख के लिए पूरा प्रशासन लगा हुआ रहता है, डॉक्टर रहते हैं, रहते हैं, ऐसे ही गायों के लिए गौ अभ्यारण्य बनाए हर जिलों में और शासन और प्रशासन उसको तरफ ध्यान दे।
एक ये गौ संवर्धन बोर्ड भी मध्य प्रदेश सरकार ने बनाया था और ये एक अलग तरह का मंत्रालय है जो इस तरह के जो जो गौशाला हैं, गाय हैं, उनके संवर्धन के लिए काम करता है। लेकिन कहीं ना कहीं ये जब घटना इस तरह की लगातार सामने आती है तो इसकी कार्यशैली पर भी सवाल उठता है।
नहीं, गौ सेवा संवर्धन परिषद जो बना हुआ है ये इसीलिए बना हुआ है कि गायों को देखना, गौशालाओं को देखना, गौशालाओं में जो अनियमितता चल रही है उसको देखना, ध्यान देना। किंतु कुछ जगह हर आदमी जा नहीं सकता है, इतने मेंबर वगैरह नहीं है उसमें कि पूरा मध्य प्रदेश कवर कर ले। तो उनको जब नॉलेज में आएगी या होगी तो वो तुरंत जाएंगे।
इसके अध्यक्ष वगैरह और उसके प्रशासन को बताकर और कार्रवाई करेंगे।
आप भी गौ सेवा प्रकोष्ठ के प्रदेश पदाधिकारी हैं, तो ऐसे आप आपकी जो प्रकोष्ठ है वो किस तरह का एक्शन ले रहा है? क्या इस पर सरकार से बात की जाएगी, जिला प्रशासन से आप लोग बात करेंगे? क्योंकि कल जब ये मामला सामने आया था उसके बाद कई हिंदूवादी संगठन के जो कार्यकर्ता हैं वो पेडमी में पहुंचे थे और उन्होंने जो संचालक है उनके खिलाफ भी एफआईआर कराने की, दर्ज कराने की मांग की और मैनेजर की गिरफ्तारी तक हुई है इस पूरे मामले में।
इसमें हमारा लगातार गौ सेवा प्रकोष्ठ हर गौशालाओं में जाती रहती है और वहाँ देखते रहते हैं हम लोग कि क्या लापरवाही वगैरह ये है, उसको हम दुरुस्त करते हैं। गौशालाओं में संचालन करने के लिए अर्थ की बहुत ज़रूरत होती है और वो अर्थ रहता नहीं है, तो हम इधर उधर से जुड़ा के और भूसा चारा वगैरह ये डाल के हम ये करते हैं। बाकी हम ये मध्य प्रदेश सरकार से आह्वान करता हूँ, मैं वापस से आपसे कह रहा हूँ कि इसका गौशाला जितने भी बंद होने की कगार पे है उन पे ध्यान दें, यही मेरा आग्रह है।
जी।
तो रोशनी, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अपना पक्ष ज़रूर रख रहे हैं प्रिंसिपल टोंगिया जी, लेकिन जिस तरह की लगातार घटनाएं सामने आई हैं, बेरसिया की घटना का जिक्र आपने किया, पेडमी का जो मामला सामने आया है, तो ये वाकई में जो हिंदू धर्म में आस्था रखते हैं उनके उनको काफ़ी पीड़ा पहुंची इन पूरे तमाम जो दृश्य देखे थे, जिस तरह के जो घटना सामने आई है, तो ऐसे में अब सरकार और प्रशासन को ये कदम उठाने चाहिए, क्योंकि जो गौ संवर्धन बोर्ड सरकार ने बनाया है उसकी कार्यशैली पर भी सीधे सीधे सवाल उठते हैं कि जब ये बोर्ड बना है तो उसके बाद भी इस तरह की घटनाएं क्यों सामने आ रही है, कैसे सामने आ रही है।
जी। जी।
साथ ही जो गौशाला है उसके लिए जिम्मेदारियां भी अब तय करना होंगी। जैसे प्रिंसिपल टोंगिया जी ने कहा कि फंड की कमी सबसे ज़्यादा इस पूरे संचालन में कहीं ना कहीं एक बड़ा रोड़ा बनती है, तो ऐसे में अब सरकार को ये सोचना होगा कि जो गौशालाएँ हैं जहाँ पर अधिकतर बूढ़ी और बीमार गायें पहुँचती हैं, तो वहाँ पर फंड की कोई दिक्कत ना हो और फंड के चलते ही इलाज के अभाव में किसी गाय की मौत ना हो, इस तरह के हालात ना बने, ये जो घटनाएं सामने आई हैं इस तरह के घटनाएं की पुनरावृत्ति ना हो, तो इसके लिए अब सरकार को और प्रशासन को ही कदम उठाने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है।
जी राहुल जी, आपने बिल्कुल सही बताया कि गौशाला में लापरवाही बरती गई है, क्योंकि वहां के आसपास के रहवासियों द्वारा भी यह बताया गया है कि जहां 15 से 20 कर्मचारी होने चाहिए गायों की देखभाल के लिए, वहां 2 से 5 ही कर्मचारी दिखाई देते हैं। उनकी आ, उनकी अगर हम बात करें कि उनके इलाज की व्यवस्था भी सही से नहीं की जाती है और इसी मामले में आ, इसी मामले में निष्पादन को लेकर भी लापरवाही की बात सामने आ रही है और इसके बाद इसकी पुष्टि कलेक्टर मनीष सिंह ने भी की है। तो उन्होंने यह भी कहा है कि आने वाले समय में मृत गायों के निस्तारण को लेकर पुख्ता इंतजाम किए जाएंगे। इसको लेकर कलेक्टर ने किस तरह के निस्तारण, मृत गायों के निस्तारण को लेकर किस तरह की व्यवस्था की बात कही है?
जी प्रिंसिपल जी, एक सवाल स्टूडियो से आया है कि जिस तरह से ये ये गांव का घटनाक्रम पूरा सामने आया है कि कई सारी गायें हैं जो वो मृत हुई हैं, तो ऐसे में अब इनके निस्तारण की क्या व्यवस्था रहेगी? और इसके पहले भी नगर निगम जो है वो इसकी जिम्मेदारी उठाता रहा है, लेकिन कलेक्टर मनीष सिंह के ये निर्देश है कि इसके लिए अलग से व्यवस्था की जाएगी। क्या जानकारी आप तक पहुंची है, किस तरह से अब ये पूरी जो प्रक्रिया है उसको अपनाया जाएगा?
मैं खुद नगर निगम से ये पूछना चाहता हूँ कि जो पहले ये गायें वगैरह उठा के लेके जाते थे, मृत पशु उठा के लेके जाते थे, उनके लिए इन्होंने एक वो वर्कशॉप बनाया हुआ था और डिस्पोजल करते थे। अब क्या है इसका मैं खुद ही मैं प्रश्नवाचक चिन्ह लगा रहा हूँ खुद ही मैं कि अब बताएं प्रशासन, नगर निगम प्रशासन कि ये जो आवारा मतलब जो पशु पशु है, गौ माता है, गौवंश है, ये शांत हो जाती है तो इनका बाद में क्या करती हैं, निस्तारण के लिए क्या व्यवस्था है, ये मैं खुद प्रश्न उठा उठा रहा हूँ।
पशु मवेशी निस्तारण के लिए क्या व्यवस्था? आप आप क्या मांग करेंगे कि इसके लिए एक अलग से व्यवस्था की जाए और एक पर्याप्त ऐसी व्यवस्थित व्यवस्था की जाए ताकि इस तरह की घटना सामना हो ना हो और गौशाला जो है उनको भी एक ये मालूम रहे, प्रक्रिया मालूम रहे कि आखिरकार अगर उनके यहाँ पे इस तरह का घटनाक्रम होता तो उसके बाद उनको क्या प्रक्रिया अपनानी।
बिल्कुल, जैसे जिस प्रकार प्रशासन, इंदौर प्रशासन, जिला प्रशासन ये अलग अलग चीज़ों में व्यवस्था करती है करती है, ऐसे ही जो इंदौर शहर में, इंदौर ज़िले में गौ माता, गौवंश के जो शांत हो जाती है उनकी व्यवस्था करें और एक अच्छी प्रक्रिया करके एक, जैसे गायों को दाह संस्कार करना या गायों को गड्ढे में नमक लगाकर जैसे करते हैं वैसा करें, ऐसी व्यवस्था करना चाहिए। यह मैं मेरा प्रशासन से निवेदन है, आग्रह है।
तो रोशनी, यहाँ पर देख सकते हैं आप कि जो प्रिंसिपल टोंगिया जी हैं, प्रदेश पदाधिकारी हैं गौ सेवा प्रकोष्ठ के, तो उनका भी साफ तौर पर कहना है कि अभी नगर निगम अभी तक की जो व्यवस्था है वो नगर निगम के द्वारा की जाती थी, लेकिन वर्तमान में ये प्रक्रिया क्या है इसके बारे में उनको भी नहीं मालूम है और वो खुद ही सवाल इसको लेकर उठा रहे हैं कि आखिरकार नगर निगम को ये स्पष्ट करना चाहिए कि यदि कोई मवेशी या पशु मृत होता है, उसकी जानकारी अगर नगर निगम को पहुँचती है तो उसका निस्तारण, उसका जो अंतिम संस्कार है वो किस तरह से किया जाता है, उसकी क्या प्रक्रिया है, इसको सार्वजनिक करना चाहिए। और अब चूंकि पेडमी का ये पूरा मामला सामने आया है तो ऐसे में ये प्रशासन की जिम्मेदारी हो जाती है, नगर निगम की जिम्मेदारी हो जाती है कि इन गौवंश का ये जो मृत उनके शव जंगल में पड़े हुए हैं, इनका प्रॉपर तरीके से उनका निस्तारण किया जाए, उनका अंतिम संस्कार किया जाए।
जी जी बिल्कुल राहुल जी, जिस तरह से टोंगिया जी ने सवाल उठाए हैं नगर निगम और जिम्मेदार अधिकारियों के खिलाफ सवाल उठाए हैं, इसी तरह कांग्रेस विधायक संजय शुक्ला द्वारा भी गौशाला प्रबंधन पर सवाल उठाए जाने की बात हमारे सामने आ पा रही है।
जी
तो इसको लेकर संजय शुक्ला द्वारा किस तरह से सवाल उठाए गए हैं, क्या उनके उनके द्वारा किस तरह किसी तरह के कदम उठाए जाएंगे?
प्रिंसिपल जी, ये पूरा जो मामला सामने आया है, चाहे वो बैरसिया का मामला हो, पेडमी का मामला हो, उसके बाद कांग्रेस हमलावर हो गई और भारतीय जनता पार्टी की जो सरकार है उस पर उसने हमला बोला है कि गाय को लेकर राजनीति ज़रूर करती है सरकार और भाजपा, लेकिन इस तरह के जब मामले सामने आते हैं तो उनकी राजनीति पर भी, यानी भाजपा की राजनीति पर भी सवाल उठते हैं। इंदौर विधायक संजय शुक्ला ने भी पेडमी का जो मामला है उसको उठाया है और अब उन्होंने ये भी घोषणा की है कि वो पेडमी की जो गौशाला है उसको, उसमें वो खुद भी सेवाएँ देंगे। तो ये जो अब इसको लेकर राजनीति गर्मा गई है, उसको लेकर आप, आपका चूँकि भारतीय जनता पार्टी के प्रकोष्ठ के पदाधिकारी हैं, तो इसको लेकर आपका क्या कहना है?
आ, ये आस्था का विषय है, इसमें राजनीति नहीं होना चाहिए। इसमें कांग्रेस जुड़े तो स्वागत है उनका, और जो भी धार्मिक है, जो आस्था रखता है, गौ माता में आस्था रखता है, उनको सबको काम करना चाहिए। और मैं ये कहता हूँ कि, कि इसमें राजनीति और ये जो जो एक दूसरे पे छलावा है, ये नहीं करना चाहिए, आरोप नहीं लगाना चाहिए।
आरोप नहीं लगाना, लेकिन कांग्रेस आरोप लगा रही है कि भारतीय जनता पार्टी राजनीति तो करती है गायों को लेकर, लेकिन अब इस तरह की घटनाएँ सामने आ रही हैं।
नहीं, ये तो आज है ये पहली बार कांग्रेस तो ये सब दिखावा है और ये कोई ऐसा नहीं आज तक कहीं आके गायों के लिए आंदोलन किया हो तो बताओ आप, कहीं गाय मर जाती कटी हुई पड़ी रहती है, कहीं क्या गाय हो तो बताओ। ये आस्था वाले लोग और हिंदू बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद, यही लोग हमेशा आंदोलन करते हैं और इसी से जुड़े हुए लोग इसका देख रेख और गायों के लिए सोचते हैं, गौ माता के लिए जाते हैं, देखते हैं।
जी।
तो रोशनी, यहाँ पर जिस तरह से गौवध को लेकर लगातार आंदोलन होते हैं हमारे देश में, कई राज्यों में हम लोगों ने देखा है, कई क्षेत्रों में हमने देखा है कि गौवध पर प्रतिबंध लगाने की मांग की जाती है, लेकिन जब इस तरह की घटनाएँ सामने आती हैं तो वो शासन और प्रशासन को सवालों के कटघरे में ज़रूर खड़ा करती है। और अब ये जो समय है वो वाकई में जिम्मेदारी तय करने का हम कह सकते हैं कि उसके लिए न केवल सरकार बल्कि प्रशासन को भी, नगर निगम को भी और तमाम जो समाज सेवी है जो गौशालाओं से जुड़े हुए हैं उनके लिए भी ये जिम्मेदारी अब उठाने का समय है कि इस तरह की जो घटनाएँ नहीं हो और यदि ये बीमार और मृत जो बूढ़ी गायें हैं उन वो अगर मरती हैं या उनका निधन होता है तो उसका जो निस्तारण है उसको प्रॉपर तरीके से किया जाए। ये व्यवस्था जो है वो अब एक समन्वय प्रयास इसके लिए होने चाहिए। जी
राहुल जी, जिस तरह से आपने हमें तमाम जानकारियां दी, इसे इससे इस बात से यह स्पष्ट होता है कि प्रदेश में यह मामला तूल पकड़ता जा रहा है और इसी को लेकर गुरुवार को राष्ट्रीय बजरंग दल के कार्यकर्ताओं द्वारा भी काफी हंगामा किए जाने की भी बात सामने आ रही है। तो राहुल जी, मैं आपसे यह जानना चाहूंगी कि इसको लेकर बजरंग दल के कार्यकर्ताओं की क्या मांग है?
जी प्रिंसिपल जी, इस, इसी पूरे मुद्दे को लेकर हिंदूवादी संगठन कल पेडमी भी पहुँचे थे और उन्होंने भी जो पूरे मामला है उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा नाराज़गी जताई है। अब एक समन्वय अगर हम बात करें, जैसे चूंकि आपने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी इसको लेकर गायों के संवर्धन को लेकर काम करते रही है, बजरंग दल करते रही है, विश्व हिंदू परिषद करते रही है, तो आप लोग एक समन्वित मांग, ये जो चूंकि घटनाएं सामने आई हैं, अब आप क्या सरकार से और प्रशासन से अपेक्षा रखते हैं?
अग्रसित रहती है। नहीं, यह घटना जो है ये तो बहुत दुखद घटना है। बाकी हमारा सरकार से यही कहना है कि इस इस पे जो भी जिसकी भी गलती हो उन पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए और नगर निगम प्रशासन को पला स्पष्ट किया जाए और उन उनकी गलती हो तो उन पर भी कार्रवाई की जाए। ये सरकारी स्तर पर जो भी नहीं, सरकारी स्तर पर मैं प्रकोष्ठ के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री जी को आह्वान करूँगा, कहूँगा कि आप इन गौ अभ्यारण्य बनाएं जगह जगह और इसका देखरेख के लिए व्यवस्था करें और जिला प्रशासन को इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है और जिला प्रशासन को अग्रसित करें इस मुद्दे को लेकर।
सरकारी स्तर पर, शासन स्तर पर क्या क्या चाहेंगे आप? तो रोशनी, यहाँ पर स्पष्ट है कि जिस जो घटनाक्रम सामने आया है उसके जो जिम्मेदार हैं उस, उसमें जिसकी भी गैर जिम्मेदाराना रवैया जिसका सामने आया उसके खिलाफ कार्रवाई की मांग ये लोग कर रहे हैं। साथ ही एक जो गौ संवर्धन, एक, एक गौ अभ्यारण्य की मांग की जा रही है जहाँ पर प्रॉपर इन गायों के लिए चारा पानी की व्यवस्था हो, उनके लिए भोजन की पर्याप्त व्यवस्था हो, चिकित्सा की व्यवस्था वहाँ पर हो, इस तरह की जो मांग है वो अब प्रकोष्ठ के द्वारा उठाई जा रही है।
जी राहुल जी, इस कार्रवाई में गौशाला के ट्रस्टी के खिलाफ भी मामला दर्ज कर लिया गया है, क्योंकि बजरंग दल ने बड़े पैमाने पर अपना विरोध दर्ज कराया था।
जी
इसके बाद प्रशासन हरकत में आया और प्रशासन ने गौशाला के ट्रस्टी के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। तो किस तरह से आगे उनके ऊपर कार्रवाई किए जाने की बात सामने आ रही है?
जी इस पूरे मामले में जैसा आपने कहा कि जो जिम्मेदार है उसके खिलाफ कार्रवाई करने की मांग आपने कही, बजरंग दल ने भी कल जब प्रदर्शन किया था उसमें उसके बाद जो ट्रस्टी हैं, मैनेजर हैं, उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई। अब ये जो आप मानते हैं कि ये लोग जिम्मेदार हैं काफ़ी हद तक इसके लिए, क्योंकि प्रॉपर देखरेख नहीं हुई है?
नहीं, मैं ट्रस्टी लोगों को जिम्मेदार नहीं मानता हूँ, क्योंकि वो खुद ही अपना काम धंधा छोड़कर, अपना सब छोड़कर गौ गौ माता की रक्षा के लिए, गौ माता के पालन पोषण के लिए काम कर रहे हैं। ये ये जितनी भी गलती है, मैं पूरी गलती नगर निगम प्रशासन की मानता हूँ कि ये लापरवाही नगर निगम प्रशासन की है। वहाँ पे तो बुजुर्ग गायें, वहाँ पे अस्पताल वगैरह सब बना हुआ है, बूढ़ी गायें जाती है, बीमार गायें ले लोग उन्हें छोड़ते हैं, उनका इलाज होता है और प्रॉपर तरीका से इलाज हो रहा है। किंतु अब उनकी उम्र आ जाती है और वो कहते हैं तो वो मर जाती है, सामान्य मौत है ये, और उसमें मर जाती है तो उसमें ट्रस्टियों का और वहाँ के जो संचालन गौशाला करने वालों का उनका कोई दोष नहीं है। दोष है तो वो जो उनके मृत शरीर पड़े हुए हैं उन शरीर को कैसे और कहाँ पे उनका निवारण करें, ये देखने की बात है और ये सोचने की बात है।
तो रोशनी, यहाँ पर प्रिंसिपल जी ज़रूर मानते हैं कि जो घटना है वो काफ़ी दुखद हुई है, लेकिन इसके, इसमें जो ट्रस्टी जो हैं वो वो केवल वहाँ पर धन और जो व्यवस्था है वो जुटाते हैं, वो खुद वहाँ पर मौजूद नहीं रहते। लेकिन इतना ज़रूर है कि वहाँ पर जो केयर टेकर्स हैं उनकी ये जिम्मेदारी होती है कि जिस तरह से पूरा घटनाक्रम सामने आया वो ना हो। जो अगर बूढ़ी और बीमार गायें अगर वहाँ पर पहुँच रही हैं तो उसके इलाज की पर्याप्त व्यवस्था हो, जो चिकित्सक है वो वहाँ पर उनको देखे और उनको पर्याप्त मेडिसिन और जो अन्य चिकित्सा सुविधाएँ उपलब्ध कराई जानी चाहिए वो वहाँ पर उनको मिले। इस तरह की बात ज़रूर है, लेकिन ये कहा जा सकता है कि अब ये जो मामला है वो काफ़ी ज़्यादा गरमाया हुआ है और चूँकि इसमें राजनीतिक दल शामिल हो गए हैं तो ऐसे में अब ये जो मामला है वो राजनीतिक मुद्दा भी बनता जा रहा है। रोशनी।
जी राहुल जी, मैं आपसे आखिरी बात जानना चाहूंगी कि इतने बड़े पैमाने पर जो गायों के शव मिले हैं तो सरकार द्वारा उनके शव का अंतिम संस्कार किस तरह से किया गया है?
देखिए, ये जो पूरा मामला सामने आया है उसके बाद ज़रूर सरकार और प्रशासन जो है वो हरकत में आए हैं और जिला प्रशासन ने बाकायदा एक कमेटी बनाई है और जो अधिकारी हैं वो वहाँ पर पहुँचे हैं पेडमी में। और अब ये जो गायें हैं तकरीबन सौ के लगभग गायें जो हैं उनके शव वहाँ के पेडमी के पास के जो जंगल हैं वहाँ पर पाए गए हैं। तो जाहिर सी बात है कि अब इनके निस्तारण का, इनके अंतिम संस्कार की व्यवस्था है वो सरकार और प्रशासन के द्वारा की जाएगी। और ये काम चूँकि इसमें ऑलरेडी चौबीस घंटे से ज़्यादा की देरी हो चुकी है, ये मामला परसों सामने आया था, बावजूद इसके कल तक इन गायों का जो अंतिम संस्कार है वो नहीं किया गया था। तो ऐसे में इसी को लेकर जो आक्रोश है वो बढ़ गया था। और अब जाहिर सी बात है कि अब चूंकि ये मामला सामने आया है तो ऐसे में नगर निगम प्रशासन और जिला प्रशासन इन मृत गायों की अंतिम संस्कार की पूरी व्यवस्था कर रहा है और जल्द ही इनका जो निस्तारण है वो किया जाएगा।
राहुल जी, हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
रोशनी।
तो यह थे इंदौर से हमारे संवाददाता जिन्होंने हमारे साथ तमाम जानकारियां साझा की और उन्होंने बताया कि भोपाल के बाद अब इंदौर में भी गायों के शव मिलने का मामला सामने आने की क्या वजह है और किस तरह से मामले को खत्म करने के लिए कलेक्टर मनीष सिंह ने भी पुख्ता इंतजाम किए हैं। और साथ ही उन्होंने हमें यह भी बताया कि किस तरह से बजरंग दल द्वारा इस पूरे मामले पर अपना विरोध दर्ज किया गया। हम आपको बता दें कि ग्राम उद्योग के साथ अन्य संस्थाओं ने निस्तारण कार्य बंद कर दिया है, इसी कारण से अब इस तरह के मामले सामने आने लगे हैं। पर अब इंदौर में गायों के शव के निस्तारण को लेकर अलग व्यवस्था बनाई जाने की भी बात सामने आ रही है। साथ ही आशंका जताई जा रही है कि इस पूरे मामले में किस इस, इस पूरे मामले में कई और जिम्मेदार लोगों के नाम आ सकते हैं और इसके बाद जांच के और नाम सामने आ सकते हैं और जांच के बाद उन पर बड़ी कार्रवाई भी की जा सकती है। DIGIANA NEWS पे खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, आप बने रहिए हमारे साथ।